हेलो एबरिवन वेलकम टू यू यूर यूटूब चैनल दी कंसेप्ट जैहिन टू आल आज हमारे पास इंपोर्टेंट टॉपिक है युनेस्को आज हम इस वीडियो लेक्चर में जानेंगे युनेस्को क्या है कब इसकी एस्टेबलेश्मेंट हुई है क्या इसका अबजेक ही में हम ये भी जानेंगे युनेस्को और भारत का रिलेशन कैसा है और हाल ही में युनेस्को न्यूज में है USA के वज़ज़ से उसके वारे में भी डिटेल में जानेंगे चलिए इस वीडियो लेक्चर को शुरू करते हैं आज के इंटरस्टिंग टॉपिक युनेस्को के साथ वीडियो लेक्चर को शुरू करने से पहले आप सब के सामने एक क्वेशन है और आपको इस क्वेशन का अंसर कमेंट बॉक्स में करना है Question है Where is the Headquarter of Asian Development Bank Asian Development Bank यानि की ADB का Headquarter कहां पे है A option है Washington DC, B option Geneva, C option Manila, D option Shanghai आप सब इस question का अंसर कमेंट बॉक्स में कीजिए चलिए शुरू करते हैं Interesting Topic UNESCO को UNESCO जो की United Nation की एक Specialized Agency है और इसका परपस है कि ये शांती को परमोट करें और कुछ एरिया हैं दुनिया में जिनके ओपर काम करें जैसे कि Education, Science and Culture Basically इन सारे सेक्टर्स पे डिटेल में काम करने के लिए UNESCO को बनाया गया है UNESCO 193 मेंबर्स हैं और 11 Associates Partners भी है और बहुत सारी Non-Governmental, Inter-Governmental और Private Sector और Organization इसकी Members है दुनिया भर में इसका Functions है और ये बहुत सारे जो भी Members Country हैं उनके लिए अलग-लग सेक्टर्स के दुरू काम करता है तो UNESCO के दुनिया में 53 Offices हैं और 199 National Commissions है इतिहास के बारे में जानते हैं UNESCO के 1942 में यूरोप की देश जो की सामना कर रहे थे नाजी जर्मनी और उसके सहयोगियों का उसी समय उनके दिमाग में आया कि युद के समय अगर हम किसी एक ऐसी organization की formation करे जो की दुनिया में एक शांती बनाए रखे तो बहुत सारे European countries इकठा हुए UK में और एक meeting की जिस meeting का नाम रखा गया है केम जिसका full form है Conference of Allied Ministers of Education इस conference का purpose था कि दुनिया बर में establish किया जाए educational and scientific system को युद के जैसे ही खतम होता है उसके बाद project worldwide में limelight में आया और नई countries जो भी इसकी member बनी जैसे की USA उन सब ने इसको support किया केम के ideas के थुरू एक international organization बनाएगी जिसका purpose था educational and cultural development करना दुनिया भर में अलग-लग देशों की और ये सब decision लियेगे एक conference London में हुई UK में 1945 उसमें इस चीज के बारे में decision लिया गया जैसे ही युद के खतम होने के बाद ही एक organization की establishment कीगी जो कि किसी भी देश के लिए open थी join करने के लिए और जब इसको बनाया गया तो 40 देशों के representatives ने मिलके इस organization की नीव रखी और एक purpose रखा कि दुनिया भर में शान्ती को बनाए रखेंगे और जो भी world war या किसी भी तरह की problems हैं उनको avoid किया जाएगा motto था UNESCO का intellectual and moral solidarity ये इसका motto था शुरू में इसने promote किया दुनिया भर में peace and order को और बाद में इसी organization को एक नाम दिया गया United Nation Educational Scientific and Cultural Organization यानी की UNESCO important points के बारे में जानते हैं UNESCO के तो UNESCO को found किया गया था 16 November 1945 यानी की 77 years ago UNESCO के headquarter के बारे में बात करें बहुत बर इसके headquarter के बारे में पूछा भी जाता है छोटे exams में तो इसका headquarter है World Heritage Center Paris, France में head की बात की जाए तो at present इसका director general है Audrey Azale जो की एक lady है Jewish ये इस समय में इसकी director general है parent organization की बात की जाए तो जैसे कि हम जानते है United Nation के 6 organs है उन में 6 में से एक organ है United Nation Economic and Social Council उस organ का ही हिस्सा बनाया गया है UNESCO को चलिए जानते हैं objectives क्या है UNESCO के तो UNESCO basically focus करता है कुछ areas में जैसे की इसका पहला purpose है कि attain करेगा quality education सभी के लिए दुनिया बहर में जितने भी इसके members countries हैं वहाँ पे quality education हों सभी के लिए और सभी lifelong learning रखे second है science के knowledge को mobilize किया जाए और ऐसी policies त्यार की जाए जो की दुनिया में sustainable development को बरकरार रखे तीसरा है social और ethical जो भी challenges है उनको address किया जाए और उनके ओपर काम किया जाए और जो भी social and ethical problems है उनको जड़ से मिटाया जाए cultural diversity को जाद से जादा दुनिया भर में फेलाया जाए intercultural dialogues organize किया जाए और culture के थुरू क्या है peace की तरफ भढ़ावा दिया जाए क्योंकि दुनिया भर के बहुत सारी countries एक दुसरे के साथ अपना culture share करते हैं next है building inclusive knowledge societies ऐसा है समाज त्यार करेंगे जिन के पास बहुत सारा ज्यान हो और बो सब हो सकता है information और communication के थुरू जादा से ज्यादा ज्यान बांट के और जादा से जादा interconnectivity देशों के आपस में रखे और इसका main जो focus है दुनिया भर में बो है African continent पे work करना और gender equality को बनाये रखना क्योंकि वरतमान समय में कुछ समय से देखा गया है ये दो सबसे बड़े मुद्दे हैं और सबसे बड़े challenges हैं दुनिया के सामने functions के बारे में बात करते हैं UNESCO के तो UNESCO का first function है कि ये educational के tools की तोर पे काम करेगा, promote करेगा, design करेगा और ऐसा क्यों है क्योंकि दुनिया भर में जितने भी problems है, choice, conflict है उनको खतम किया जा सके इसलिए ये इसका main function है second, दुनिया भर की कितनी जितनी भी cultural heritage है चाहे वो natural है चाहे वो artificial है उसको preserve बचा के रखना है और सब की equally respect करनी है चाहे वो किसी भी cultures के हो और सब को अपनी dignity में जीने के लिए encourage करना है तीसरा है, ऐसे programs create करने हैं, जो की दुनिया में scientific research को और जादा develop करने के लिए encourage करे, help करे fourth है, युनेसको ने freedom of speech के उपर भी बहुत जादा focus किया है कि दुनिया के हर नागरी को equally treat के जाए और जो हाल ही में देखे गे हैं कि बहुत सारे जनरलिस्ट को मारा जा रहा है उनकी killing पे भी restriction लगाई जाए अलग-लग fields की development के लिए जैसे की teachers की training के लिए, scientific advancement के लिए, media की promotion और press की promotion के लिए उनके freedom of expression के लिए reason, reasonable और cultural historical development है उसकी promotion के लिए और human rights की promotion के लिए तो इन सब के लिए monetary help भी की जाती है UNESCO के दौरा International Day जिनको UNESCO के दौरा observe किया जाता है बहुत सारे days है जिन में से important है 8 March को international movement day इसको भी UNESCO के दौरा observe किया जाता है 22 March को है world water day 3 मई को है world press freedom day 2 में इसको है international day for biodiversity 5 माई है 5 June को है world environment day 8 June को है world ocean day 17 June को है world day to combat desertification and drought 12 अगस्त को है international youth day 15 September को है international day of democracy 11 October को है international day of the girl child और 17 October को है international day for eradication of poverty गरीबी को मिटाने के लिए 24 October को मिनाया जाता है United Nation day 16 November को मिनाया जाता है international day for tolerance 1st December को मिनाया जाता है world age day 3 December को मिनाया जाता है international day of persons with disabilities human rights day 10 December को 18 December को international migration day तो ये बहुत सारे international days है जिनको observe किया जाता है UNESCO के दारा और exams में इन days के बारे में भी बहुत time question आता भी है cultural conventions UNESCO की इसके बारे में बात करें तो कौन कौन सी है 1970 में एक convention हुई जिसमें basically जितनी भी cultural properties है उसकी trafficking को रोकने के लिए तो ये 1970 में की गी दूसरी है दूसरी convention हुई 1972 में जिसमें cultural और natural जितनी भी heritage sites है उनको preserve और protect करने के लिए तीसरी है 2001 में convention हुई जिसके अंतरगत जो भी underwater cultural heritage sites है दुनिया भर में उसकी protection के लिए Next 2001 में एक और convention हुई UNESCO के दोरा जिसके अंतरगत जो भी cultural diversity है उसको internationally declare किया जाए जिसके कारण उसको preserve किया जाएगा और protect किया जाएगा 2003 में एक और convention हुई जिसके अंतरगत जो भी intangible intangible means जिनको हम छूँ नहीं सकते feel कर सकते हैं तो जो भी intangible cultural heritage हैं उनको protect किया जाए उनको guard किया जाए 2005 में एक और convention हुई इस convention के अंतरगत जो भी cultural diversity है उसके expression को promote किया जाए और protect किया जाए दुनिया भर में लास्ट है UNESCO के total 1000 heritage sites हैं 166 countries में और ये दुनिया के लिए बहुत ही जादा important है बहुत ही जादा valuable heritage sites हैं important initiatives जो की UNESCO के दौरा लिये गए हैं उनके बारे में बात करें तो पहला है World Heritage Convention and List basically इसमें क्या है जितनी भी world की natural and cultural heritage sites हैं उनको protect किया जाएगा और इसके लिए convention हुई 1972 में इसमें जितनी भी world heritage site को UNESCO का status दिया जाता है फिर उन्हें दुनिया भर में promote किया जाता है preserve किया जाता है और protect किया जाता है बरतमान समय में दुनिया भर में total 1121 UNESCO World Heritage Sites हैं जो की 167 countries में लाई करता है दूसरा initiative है map program जितने भी biosphere reserve है दुनिया में उसके अंतरगत एक special program चलाया गया UNESCO का कि biosphere reserve में से जो बहुत ही जादा important है man के लिए और biosphere के लिए उनको एक नाम दिये गया map program यानि कि man and biosphere program इसके अंतरगत दुनिया बर में world network है biosphere reserve का at present 124 देशों में और 701 sites है जिसके अंतरगत जितने भी natural biosphere reserve है उनको protect किया जाएगा उनको promote किया जाएगा जो कि दोनों के लिए important है human के लिए भी और wildlife के लिए तीसरा है international geoscience and global geopark program IGGP इसके अंतरगत क्या है geologist की help होती है कि वो geography earth की अच्छे से उसको understand करे analyze करे और बहुत ज़्यादा ग्यान प्राप्त करें और depth में geography के बारे में यानि की earth की geology की बिल्कुल description पता हूँ basically इसमें focus किया गया जितने भी natural resources है और जितने भी natural hazards होते हैं उनसे कैसे protect किया जा सकता है दुनिया की life को natural resources को और जो climate का change आ रहा है उसे भी कैसे रोका जा सकता है इस चीज के लिए global geoparks की labs establish की गई है दुनिया भर में और जो earth की natural sites हैं उनको develop किया जा रहा है और इन labs के थूँ उन्हें protect किया जाएगा currently दुनिया भर में 147 UNESCO global geoparks है और इसके 41 member states है next है international hydrological program IHP इसमें basically UNESCO focus रखता है जितने भी बार्टर लेटर research and education है उसके उपर जादा analyze किया जाए जादा knowledge gain किया जाए और बार्टर resources को protect किया जाए last initiative है world water assessment program WWAP इसमें basically क्या है जो दुनिया भर में water के crisis है उसको अच्छे से study किया जाए किस तरह से water को crisis को दूर किया जा सकता है और UNESCO के दोरा क्या help की जा सकती है कि दुनिया भर की जो पानी की समस्या है उसको दूर किया जाए बरतमान समय में इस program के 31 members है important reports जो UNESCO के दोरा release की जाती है उसके बारे में जानते है तो number one है global education monitoring report दुनिया भर के education को monitor किया गया उसके उपर एक report release की गी दूसरा है culture urban future global report on culture of sustainable urban development तीसरा है United Nation world water development report पानी के उपर भी एक report त्यार की जाती है fourth है world trends in freedom of expression media development यह basically press और media से लेटर उनकी freedom of expression से लेटर एक report है next है international conference on artificial intelligence and education and planning education artificial intelligence और उससे related education और planning education से लेटर यह report है reshaping cultural policy अलगलग culture policy इसको कैसे promote किया जा सकता है उससे related report है global ocean science report है engineering से लेटर बहुत सारे reports है कैसे engineering में issues है challenges, opportunities है developments से लेटर युनेसको की science report है जो की 2030 तक बताती है फिर युनेसको की state of education report है भारत के लिए जो की उन बच्चों के बारे में भी जानकारी देती है जो की disability से जूज रहे हैं हाल ही में news में देखा गया है और सुनने में आया है युनेसको को फिर से जॉइन कर रहा है दुनिया का सबसे बड़ा देश USA तो question है why has USA moved to join UNESCO again 2019 में UNESCO को छोड़ दिया गया था US और इसराइल के दोरा तो कुछ reports according USA ने officially कहा है कि वो फिर से बापिस सी कर रहे हैं UNESCO में और इसका reason क्या दे रहे है क्योंकि जो उनकी position थी UNESCO में उसको fill कर रहा है चाइना और वो इस चीज को tolerate नहीं कर पा रहे हैं क्योंकि अगर USA absent है UNESCO में तो जो Chinese policy है वो अपने influence करना शुरू कर देंगी तो उसी influence को target करते हुए UNESCO में फिर से USA बापिस जोईन कर रहा है और इसमें basically वो artificial intelligence और technology education के ओपर काम करना चाहता है और एक standard set करना चाहता है UNESCO के डिरेक्टर जर्नल Audrey Azale ने कहा है जो कि एक ज्वेस है कि वो कि USA हाल ही में फिर से join करेगा और 2017 के elections के बाद USA ने एक decision लिया था कि वो छोड़ देंगे तो इसलिए कह सकते हैं कि एक historic moment है UNESCO के लिए कि USA फिर से बापिस कर रहा है और ये बहुत ज़्यादा important दिन है multi-lateralism के लिए What made the USA leave UNESCO? तो बात है कि UNESCO को क्यों छोड़ा गया था USA के द्वारा पहले ये मुद्दा उठता है 2011 में UNESCO ने Palestine को इसकी member state बना लिया और USA को जब इसके बारे में पता लगा तो उन्होंने UNESCO की जो funding है उसको रोक दिया जो की millions of dollars थे उस समय के रास्टपती Brock Obama के द्वारा अब important बात ये है कि United Nation का Palestine member नहीं है पर इसे UNESCO का member status मनाया गया और इसके कारण ये issue create हो गया क्योंकि UNESCO में एक चीज सामने आई Palestine और Israel का आपस में issues हैं उनके areas को लेके territories को लेके इसलिए फिर बाद में Palestine को एक non-member observer status दिया गया Israel के objection के बाद 2012 में और अब इसका observer status दिया गया non-member के तौर पे तो इसका मतलब है जो भी general assembly होगी उनमें वो participate कर सकता है बट बोट नहीं कर सकता है 2013 में Israel के ambassador जो की UNESCO में है Nimrod Barkan उनने कहा था कि उनकी country US के decision को support करती है कि UNESCO का fund रोका जाना चाहिए क्योंकि Palestine का UNESCO के साथ कोई relation बिल्कुल भी नहीं बनता है और जहां तक Palestine की बात है तो Palestine claim करता है कि West Bank, East Jerusalem, Gaza Strip ये सारे territories Israel ने capture कर ली है 1960 war में और ये belong करती है Palestine को और वो एक independent state है Israel का कहना है कि Palestine बहुत सारे effort करता है United Nation में कि इन territories को बापिस ले ले और ये belong करती है Israel को इस तरह से ये issues बहुत सारे लंबे time से चला हुआ है Israel और Palestine के बीच में पहले भी US जो है United Nation से बिड्राव कर चुका है UNESCO से तो ये बात है 1984 में उस समय US के रास्ट पती Ronald Reagan ने छोड़ दिया था UNESCO को और reason बताया था कि UNESCO एक ऐसी एजंसी है जो कि mismanaged है corrupt है और इसको यूस करती है Soviet Union यानि कि उस समय का USSR 2003 में फिर इसको फिर से जोइन किया गया था US के द्वारा उस समय रास्ट पती थे George Bush और उन्होंने इसलिए जोइन किया कि human dignity के लिए promote करने के लिए UNESCO एक बहुत यच्छा symbol है और US बापिस कर रहा है UNESCO में क्योंकि वो इस चीज को promote करना चाहता है और उनका एक mission है human rights को advance करना tolerance करना और learning को UNESCO और इंडिया के scenario की बात की जाए तो UNESCO के जितने भी programs है उनको चलाने के लिए इंडिया में इंडिया ने एक चीज की establishment की वो है Indian National Commission for Corporation with UNESCO INCCU इंडिया UNESCO का member बनाया गया 1946 में UNESCO के constitution में एक बात है कि जो भी इसके member states है उनको अपनी एक principal body की establishment करना जरूरी है अपने देश में इसलिए भारत ने बनाया Indian National Commission for Corporation with UNESCO जिसका नाम दिया गया INCCU UNESCO के भारत में दो office है नमबर वन है New Delhi cluster office जो की 11 देशों के लिए काम करता है और ये 11 देश है South और Central Asia के जिनमें अफगानिस्तान बांगलादेश बुटान इंडिया इरान मौलदीप मंगोलिया मैमार नेपाल पाकिस्टैन इंचलंका इन सब के लिए यही office है New Delhi का cluster office दूसरा office है महात्मा गांधी Institute of Education of Peace and Sustainable Development और यही फुली तरह से support इस institute को support और fund किया जाता है भारत की सरकार के दोरा इंडिया जो है elected भी हो चुका है inter-governmental committees जो भी UNESCO की थी 2003 की convention के अंतरगत जो की basically ये committee बनाई गी थी Intangible Cultural Heritage की protection के लिए जो की 2022 और 26 के cycle में देखी जाएगी इंडिया जो है इस ICH का member रह चुका है दो बर 2006 से लेके 2010 और 2014 से लेके 2018 तक हाल ही में कुछ समय पहले कौलकत्ता की दुर्गा पूजा को भी UNESCO का status दिया गया है Intangible Cultural Heritage जो की Humanity के लिए प्रमोशन के तौर पे काम करेगी इंडिया और UNESCO की कुछ important conventions है जिनको ratify किया गया है तो The Hague Convention 1954 में हुई है इंडिया ने से ratify किया था 16 जून 1958 1970 की convention जिसे इंडिया ने ratify किया 1977 1972 की 2003 की Intangible Cultural Heritage जिसे इंडिया ने ratify किया 2005 में 2005 की creativity जिसे इंडिया ने ratify किया 15 December 2006 में और जिसके बारे में जो की UNESCO का office इंडिया ने एक principal body अपने देश में स्थाबित की है UNESCO के program को चलाने के लिए उसका नाम है Indian National Commission for Corporation with UNESCO जिसके स्थापना भारत की सरकार के दौरा 1949 में की गी जो की Ministry of Education के अंतरगत आता है और एक permanent commission भी establish किये गया 1951 में Ministry of Education के अंतरगत भारत की सरकार के दौरा तो इस तरह से ये थी बात UNESCO के बारे में UNESCO means United Nation Science Cultural and Cultural Organization जो की important topic है सभी exams के लिए अगर वीडियो लेक्चर आपको पसंद आया होगा वीडियो लेक्चर को लाइक करें शेर करें कमेंट करें और आपके अपने चैनल दी कंसेप्ट को सब्सक्राइब करें थैंक यू वे नाइस टेइ जैहिंद